Hello students and welcome back to the Educators Team. Last lecture में हमने कार्बन एंड कंपाउंड स्टार्ट किया था, जिसका हमने डिटेल्ड इंट्रोडक्शन देखा था। तो अब हम इसी चैप्टर को आगे कंटिन्यू करते हैं। जैसा कि बताया था कि इंट्रोडक्शन के बाद हम कार्बन की कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, जिसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट था कि कार्बन जो है वो कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। लास्ट लेक्चर में हम ऑलरेडी ये सब डिस्कस कर चुके थे, जिसमें मैंने बताया था कि कार्बन की जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और एलिमेंटल फॉर्म में बताया था कि कार्बन जो है वो ग्रेफाइट की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, डायमंड की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है और बकमिंस्टर फुलरीन की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। और कंबाइंड स्टेट में जैसा कि ऑलरेडी डिस्कस किया था, बहुत सारे सॉल्ट्स के फॉर्म में पाया जाता है, जैसे कार्बोनेट्स है, हाइड्रोजन के साथ कंबाइन है। और एटमॉस्फेयर में हम देखते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में, कार्बन नॉन मेटल है जिसका एटॉमिक नंबर सिक्स है, जिसका एटॉमिक नंबर सिक्स होता है। ये सब हम लोगों ने डिस्कस किया था और ये भी बताया था कि कार्बन चूँकि बहुत कम क्वांटिटी में होता है एटमॉस्फेयर में, उसके बावजूद कार्बन की जो है वो सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है। कार्बन कितना परसेंट प्रेजेंट होता है एटमॉस्फेयर में? 0.03% प्रेजेंट होता है, ये डिस्कस किया था। और अर्थ क्रस्ट में जो है वो 0.02% प्रेजेंट होता है, ये बताया था। उसकी करेंसी है कि किस किस फॉर्म में कंबाइन है, ये सब हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और क्यों कार्बन हम लोग के लिए इम्पोर्टेंस इतना इम्पोर्टेंट है, ये सब हम लोग डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हाँ, मैं बता रहा था कि बॉन्डिंग कार्बन, कार्बन में बॉन्डिंग जो होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ कार्बन में बॉन्डिंग कैसे होती है मैं आपको वही नहीं बताऊंगा यहाँ पे, बल्कि पूरा कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो आपको एक्सप्लेन करेंगे कि कोवेलेंट बॉन्डिंग होती क्या है, बॉन्डिंग क्या होती है। एक्चुअली सबसे पहला सवाल तो यही आ जाता है कि बॉन्डिंग किसे कहते हैं हम। तो देखिए बॉन्डिंग कहते कैसे, बॉन्डिंग कुछ नहीं, बेसिकली एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। किस किस के बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो, तो एटम अपने आप को स्टेबल कंडीशन में लेकर के आना चाहते हैं। अब एटम अपने आप को स्टेबल कैसे करेगा कि भाई हम जानते हैं एटम के अंदर जो है इस तरीके का कॉन्फ़िगरेशन होता है। ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के बाहर शेल्स होती हैं, आउटर मोस्ट शेल होती है। तो हर कोई एटम चाहता है कि वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अचीव करे, क्योंकि नोबल गैस के बारे में हम जानते हैं नोबल गैस क्या होती हैं, इनर्ट होती हैं, वो नॉन रिएक्टिव होती हैं, वो किसी के साथ रिएक्ट नहीं करती इतना इजीली। तो हर एक एटम अपने आप को उसी कॉन्फ़िगरेशन में लेकर के जाना चाहता है कि वो किसी के साथ रिएक्ट ना करे, वो एकदम अनस्टे-, वो स्टेबल हो जाए, अपने आप को मैक्सिमम स्टेबिलिटी पर लेकर के जाना चाहता है। अब उसके लिए क्या होगा, उसके लिए क्या होगा कि जो भी हर एक एटम के जो आउटर मोस्ट शेल है, वो आउटर मोस्ट शेल का कॉन्फ़िगरेशन इस तरीके से चाहेगा कि उसके अंदर मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाएं, या फिर जो उसकी के शेल है, के शेल, उस के शेल में वो चाहेगा कि मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स हो, जिसमें मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं के शेल में, ताकि वो अपने आप को नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन की कंडीशन दे सके। जैसे कि हम जानते हैं हीलियम, हीलियम के अंदर जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो टू होते हैं, जो कि नो, जिसकी वजह से ये अनस्टेबल रहती है और नॉन रिएक्टिव होती है।
और हीलियम हो गया, आर्गन हो गया, ये सब क्या है, नोबल गैसेस हैं। तो हर एक atom noble gas configuration achieve करना चाहता है ताकि वो स्टेबल हो जाए। उसके लिए एटम क्या करते हैं, उसके लिए एटम क्या करेंगे, या तो अगर उनके पास इतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं, या फॉर एग्जांपल के तौर पे जैसे मैं बताऊं आपको कि किसी एटम की अगर आउटर मोस्ट शेल में एग्जांपल के तौर पे सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो अपने अंदर एक इलेक्ट्रॉन्स गेन करना चाहेगा ताकि उसके पास एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाएं और वो नोबल गैस नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन अचीव कर ले ताकि वो स्टेबल हो जाए। अच्छा, फिर ये सवाल भी होता है कि नोबल गैस जो है वो अपने आप को स्टेबल ही, नोबल गैस को हम स्टेबल क्यों मानते हैं? जैसा कि मैं कहूँ हीलियम है, तो हीलियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो टू होता है, और अगर मैं कहूँ नियॉन, तो नियॉन में टेन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो के शेल में टू रहते हैं और उसके बाद आउटर मोस्ट शेल में एट रहते हैं। इसी तरीके से अगर मैं आर्गन की बात करूं तो आर्गन के इलेक्ट्रॉनिक जो होता है वो एटीन होता है, तो उसमें टू होगा, फिर एट होगा और फिर एट होगा। तो इस तरीके से इनकी जो ऑक्टेट्स हैं वो कंप्लीट रहती हैं, इनकी जो ऑक्टेट्स होती हैं वो कंप्लीट रहती हैं, तो इसलिए इनको ना ही कोई इलेक्ट्रॉन गेन करने की ज़रूरत है, ना ही कोई एक इलेक्ट्रॉन इनको लूज़ करने की ज़रूरत है। इसलिए क्या है, रिएक्टिव नहीं है, ये नॉन रिएक्टिव हैं, ये इनर्ट हैं, ये स्टेबल रहती हैं। इसीलिए इसीलिए इन गैसेस को हम ज़ीरो ग्रुप गैसेस भी कहते हैं। तो अभी हम बात कर रहे थे यहाँ पे बॉन्डिंग की, तो जो अनस्टेबल एटम्स हैं वो इनके जैसे कॉन्फ़िगरेशन को अचीव करने की कोशिश करते हैं। तो जिसके लिए वो क्या करेंगे, या तो इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे या इलेक्ट्रॉन को गेन करेंगे ताकि नोबल गैस के कॉन्फ़िगरेशन को अचीव कर सकें और बॉन्डिंग बना सकें। That is why bonding take place, bonding इसी वजह से होती है।